दोस्तों, यदि आप डॉक्टर हैं तो आज का वीडियो स्पेशली आपके लिए है। आज हम जानेंगे कि एक डॉक्टर और पेशेंट के संबंध में कैसा संवाद होना चाहिए, कैसी कम्युनिकेशन होनी चाहिए। हमको पता है कि यदि डॉक्टर और पेशेंट के अंदर बीच में कम्युनिकेशन अच्छी होगी, संवाद अच्छा होगा, तो उसके दो लाभ होंगे। पहला लाभ, डॉक्टर मरीज का डायग्नोज अच्छी तरह से कर पाएगा, उसकी बीमारी को अच्छी तरह से जान पाएगा। दूसरा, डॉक्टर और पेशेंट के बीच में अच्छे रिलेशन बनेंगे। दोस्तों, आज के वीडियो में हम जानेंगे उन छह तरीकों के बारे में जिसके जरिए डॉक्टर अपनी Communication Skill को बेहतर कर सकता है और पेशेंट के साथ बहुत बढ़िया मधुर संबंध बना सकता है। तो आइए जानते हैं वो छह तरीके क्या हैं जो आपकी Communication Skill को इम्प्रूव कर सकते हैं, बेहतर बना सकते हैं। पहला तरीका, verbal and Non Verbal Clues. दोस्तों, हर एक पेशेंट डॉक्टर को अपनी बीमारी के बारे में बताता है। वो बताता है मुझे फलां बीमारी, फलां लक्षण, फलां सिम्टम इतने दिन से है और इस तरह का इनका Nature है, इस तरह से ये आते और जाते हैं। वो बीमारी को बताने के साथ-साथ में कुछ Non Verbal Clues भी देता है, अपने हाथों से, आंखों से, पांवों से या शरीर के किसी अन्य हिस्से से। यदि डॉक्टर को Non Verbal Communication के बारे में जानकारी है, Non Verbal Clues के बारे में पता है, तो वो एक बेहतर चिकित्सक हो सकता है, क्योंकि ये Non Verbal Clues भी बोलने के साथ-साथ बहुत सारी बातें ऐसी बताते हैं जो डॉक्टर के लिए जानना इम्पोर्टेंट हो सकती हैं। तो इसलिए आपको वर्बल और Non Verbal दोनों क्लूज के बारे में जानकारी होनी चाहिए। दोस्तों, दूसरा तरीका, provide information patient want to know. दोस्तों, चिकित्सक को, डॉक्टर को अपने पेशेंट के साथ वो सारी जानकारियां शेयर करनी चाहिए जो वो प्राप्त करना चाहता है। यदि डॉक्टर आनाकानी करता है तो पेशेंट के साथ उसके रिलेशन खराब हो सकते हैं। दोस्तों, पेशेंट के बारे में डॉक्टर को जो भी जानकारी है या पेशेंट जो भी पूछना चाहता है, वो डॉक्टर की एक नैतिक जिम्मेदारी बनती है कि वो उसकी हर बात का जवाब दे। कई बार पेशेंट इरिटेबल क्वेश्चन भी कर देता है और डॉक्टर डांट के या तेज बोल के उसको दबाने की कोशिश करता है, उससे रिलेशन खराब होने की संभावना होती है। और दूसरे, क्योंकि पेशेंट तो पेशेंट है और वो एक नॉर्मल इंसान नहीं है, उस समय आपकी नैतिक जिम्मेदारी है कि उसकी हर बात का सही से उत्तर दें। जो जानकारी वो चाहता है यदि वो आपके पास है तो उसे प्रोवाइड कराएं। दोस्तों, तीसरा तरीका है discuss nature, cause and prognosis of disease. आप पेशेंट के साथ उसकी बीमारी के बारे में, वो किस कारण से हुई है और वो कितने दिन में ठीक होगी या वो असाध्य रोग है, ये सारी की सारी बातें अवश्य शेयर करें। जब आप उसको सारी बातें बड़े प्यार से समझाएंगे तो पेशेंट के साथ आपका रिश्ता भी अच्छा बनेगा और पेशेंट को भी ये जानने में मदद मिलेगी वास्तव में उसकी बीमारी का स्वरूप कैसा है और वो कितने दिन में ठीक होने वाली है। दोस्तों, चौथा तरीका है disclose Treatment Options Available. जी हाँ दोस्तों, जितने भी ट्रीटमेंट के चिकित्सा के तरीके उपलब्ध हैं वो आपको सारे पेशेंट के साथ शेयर करने चाहिए कि वो मेडिसिन से ठीक हो जाएगा या सर्जिकल इंटरवेंशन की भी आवश्यकता पड़ेगी, इत्यादि इत्यादि। दोस्तों, पांचवा तरीका है motivate patient for lifestyle modification. बहुत सारी बीमारियां ऐसी होती हैं जो हमारे खान पान, रहन सहन और लाइफस्टाइल से संबंधित होती हैं। इसलिए एक डॉक्टर की नैतिक जिम्मेदारी भी है कि वो दवाइयों के साथ साथ, प्रोसीजर के साथ साथ पेशेंट को ये भी समझाए कि उसे अपनी दिनचर्या में, उसे रहन सहन में बदलाव करना है, उसे सैर भी करनी है, खान पान का भी ध्यान रखना है, ये चीज़ें उसके लिए त्याज्य हैं, ये उसके परहेज हैं, इत्यादि इत्यादि। दोस्तों, पथ्य अपथ्य का बहुत बड़ा रोल होता है, तो किस तरह से उसने अपने जीवन के अंदर मॉडिफिकेशन करनी है, लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन करना है, ये भी एक डॉक्टर को पेशेंट के साथ साझा करना चाहिए। दोस्तों, सबसे अंतिम और सबसे महत्वपूर्ण तरीका है always use less medical terminology. जी हाँ दोस्तों, आपको अपने पेशेंट के साथ कम वैज्ञानिक शब्दों का इस्तेमाल करना चाहिए, कम मेडिकल Terminology का इस्तेमाल करना चाहिए। आपके पेशेंट को सिंपल क्लियर मैसेज जाना चाहिए जो भी आप उसे समझाना चाहते हैं। यदि आप पेशेंट के साथ सिंपल भाषा में बात करेंगे तो आप उसके साथ एक अच्छा रैपो बना पाएंगे, उसके साथ बेहतर संबंध बना पाएंगे। दोस्तों, ये थे वो छह तरीके जिन्हें समझकर और अपनी प्रैक्टिस में रखकर आप एक बेहतर संवाद अपने पेशेंट के साथ कर सकते हैं। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। आप इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और यदि आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे अवश्य करें। मिलते हैं अगले वीडियो में फिर एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।